हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस video में interlock के बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहले क्या होता था, हम लोग जब स्टार्टिंग में training में थे तब हमको भी ये interlock समझ में नहीं आता था। वो N C interlock, N O interlock क्या होता है वो समझ में नहीं आया था, बट बाद में आया है। तो आपका भी जो डाउट होगा वो हम समझ सकते हैं, ठीक है। तो आज का बाद आपका डाउट नहीं रहेगा। तो आइए हम लोग interlock का बारे में डिस्कस करते हैं। तो interlock क्या है, ये नॉर्मल शब्द में बोला जाए interlock का डेफिनेशन, तो हमारा जो घर में हम लोग स्विच रहता है, तो हमारा बोर्ड का जो स्विच रहता है वो हमारा ऑन करने से हमारा बेड के पास भी एक स्विच रहता है, तो वो दोनों तरफ दो स्विच रहता है, एक फैन और लाइट को ऑफ ऑन करने के लिए। तो जो हमारा बेड स्विच रहेगा उसको ऑन करने से हमारा पंखा चलेगा और वो उसको ऑफ कर देने से पंखा बंद हो जाएगा। और हम लोग वो जो बोर्ड में जो स्विच लगा है उसको हम लोग ऑन करके पंखा चलेगा, बट हम लोग बेड स्विच को आके ऑफ कर देंगे तो हमारा पंखा नहीं बंद होगा, ये ऑन करने से बंद होगा, ठीक है। तो उल्टा कनेक्ट रहता है। तो हम लोग ये जो दो स्विच एक चीज़ को ऑपरेट करने के लिए काम में लेते हैं, तो ये दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड है, ये interlock है, ठीक है। तो एक ऑपरेशन करने से दूसरा में अलग ऑपरेशन करना होगा, तब ये हमारा एक काम करेगा, ठीक है। तो ये वाला जो स्विच है ये ऑन करने से इसको भी ऑन करेंगे तो हमारा पंखा बंद हो जाएगा। ये ऑफ में है, दूसरा को ऑफ करेंगे तो हमारा पंखा स्टार्ट हो जाएगा। दोनों सेम में होगा तो उल्टा होगा, ठीक है। तो ऐसा ही हमारा interlock काम करता है। तो interlock का डेफिनेशन यही है, एक ऑपरेशन दूसरे ऑपरेशन के साथ हमारा इंटरकनेक्टेड है, एक काम दूसरे काम के ऊपर हमारा डिपेंडेंट है, उसको हम लोग interlock बोलते हैं। तो सर्किट में कैसे होता है हमारा interlock, मान लीजिए हमारा यहाँ पे एक फैन लगाया गया है, ठीक है, ये दो हमारा पंखा है और हमारा पास एक बैटरी है जिसका ये हो गया हमारा पॉजिटिव टर्मिनल, ये हो गया हमारा नेगेटिव टर्मिनल। तो इसका जो नेगेटिव टर्मिनल है वो हमारा ये पंखा का इस सिरा से जुड़ा हुआ है एंड इस तरफ भी हमारा इस पंखा का इस टर्मिनल के साथ जुड़ा हुआ है। और हमारा एक स्विच है जिसका तीन पोजीशन है। मान लीजिए हमारा नॉर्मल जो घर में है वो दो रहता है, बट जो हमारा वो दो वाला जो स्विच रहता है यहाँ से ऑन करना होता है और दूसरा वाला जगह में ऑफ कर सकते हैं, उस वाला जो स्विच रहेगा उसमें ये तीन टर्मिनल रहेगा, ठीक है। तो वो वाला स्विच हम लोग मान लीजिए यूज़ किए। तो ये जो हमारा स्विच है उसका ये बीच वाला में ये पॉजिटिव टर्मिनल हम लोग जोड़ दिए। नेक्स्ट ये जो था इसको इसके साथ जोड़ दिया, ये हमारा इसके साथ जोड़ दिया। तो अब हमारा जो स्विच है मान लीजिए इस तरफ है, ठीक है, इस तरफ उठा है, इस तरफ प्रेस किया है, तो क्या होगा, इस तरफ जब प्रेस किया है तब सप्लाई इस तरफ से जाते हुए इस पंखा को मिलेगा, तो ये पंखा हमारा चालू होगा, ये पंखा घूमेगा, बट उस टाइम हमारा ये पंखा नहीं चलेगा। तो ये एक ऑपरेशन हो गया इस तरफ ये प्रेस होने से। बट इसको हम लोग जब इस तरह से इस तरफ कर देंगे, ये उठा रहेगा, इस तरफ प्रेस रहेगा, तो ये प्रेस रहने से तब ये चलेगा, ये बंद हो जाएगा। तो ये है क्या, एक interlock जैसा काम कर रहा है। जब ये ऑन है ये ऑफ है, जब ये ऑन हो रहा है ये ऑफ हो जा रहा है, तो ये है एक interlock. तो इससे आप लोग समझ गया होगा interlock क्या होता है। अब आइए हमारा जो locomotive में हम लोग NC interlock and NO interlock दो interlock के नाम में जानते हैं, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में NC मतलब हो गया नॉर्मली क्लोज एंड दूसरा है नॉर्मली ओपन। तो ये normally close and normally open क्या है, मतलब हमारा जो interlock रहेगा, interlock मतलब वो कनेक्शन जो रहेगा वो हमारा नॉर्मली क्लोज रहेगा, ठीक है। कोई भी सर्किट में मान लीजिए जो उसका कनेक्शन रहेगा वो क्लोज है, मतलब वो जो करंट को सप्लाई कर रहा है वो क्लोज होने से वो सप्लाई आगे भेजेगा, तो आगे भेजेगा, आगे दे रहा है, नॉर्मली क्लोज है। बट इस स्थिति में नॉर्मली ओपन रहने से वो ओपन है, इसीलिए सप्लाई आगे नहीं भेज रहा है, ठीक है, काट है, नॉर्मली ओपन है, ओपन, इसलिए हमारा करंट जो सप्लाई रहेगा वो आगे नहीं दे पा रहा है, समझ लिए। तो नॉर्मली क्लोज जो interlock है उसके साथ जो हमारा रिले रहेगा, वो रिले का अब मान लीजिए जो पोजीशन रहेगा, ये नॉर्मली क्लोज जब था तब रिले का कोई पोजीशन रहेगा, उस टाइम ये रिले हमारा एनर्जाइज भी रह सकता है और हमारा डी एनर्जाइज भी रह सकता है। तो हमारा ये जो normally close interlock जब है, मतलब इसका नॉर्मली हमारा क्लोज में रहेगा, तब और रिले हमारा एनर्जाइज में है और डी एनर्जाइज में है, कोई भी एक स्थिति में रहेगा। बट वो स्थिति चेंज होने से इसका जो क्लोज था वो ओपन हो जाएगा। इसका सिंपली में समझने के लिए मान लीजिए कोई भी एक रिले है, ठीक है, वो रिले हमारा एनर्जाइज है, वो एनर्जाइज है, तब इसका नॉर्मली जो क्लोज interlock है वो हमारा सर्किट में क्लोज है। interlock मतलब एक स्विच जैसा हो गया, ठीक है। मान लीजिए ये एक सर्किट का दो वायर है, वायर का बीच में एक प्लेट लगा हुआ है, मेटल का प्लेट। वो प्लेट क्या होगा, हमारा नॉर्मली लगा हुआ रहेगा, ये नॉर्मली क्लोज हो गया, ठीक है। ये प्लेट हमारा ऐसा रहेगा, इसके साथ जुड़ा रहेगा, तब ये नॉर्मली क्लोज, बट ये हमारा उठा हुआ रहेगा तो हमारा नॉर्मली ओपन हो गया, ठीक है। तो ये interlock ऐसा ही होता है। तो ये रिले जब हमारा एनर्जाइज है तब ये बोल रहा है हमारा नॉर्मली क्लोज है, बट हमारा यही रिले जब हमारा डी एनर्जाइज हो जाएगा तब क्या होगा, इसका जो नॉर्मली क्लोज था ये ओपन हो जाएगा, मतलब ये यहाँ से लगा था ये खुल के ऊपर उठ जाएगा, तो हमारा सप्लाई आगे नहीं जाएगा। बट हमारा नॉर्मली जो क्लोज रहेगा उसके साथ जो रिले है मान लीजिए वो डी एनर्जाइज है, डी एनर्जाइज में नॉर्मली क्लोज है, तो ये डी एनर्जाइज रिले जब हमारा एनर्जाइज होगा तब क्या होगा, ये नॉर्मली क्लोज interlock जो लगा था वो ओपन हो जाएगा। तो ये रिले के ऊपर डिपेंड है रिले कौन सा स्थिति में है। अगर रिले हमारा एनर्जाइज है और हमारा रिले डी एनर्जाइज है तो नॉर्मली क्लोज है, रिले का पोजीशन चेंज होगा। ये रिले हमारा एनर्जाइज होने से नॉर्मली क्लोज, डी एनर्जाइज होने से नॉर्मली ओपन, ऐसा नहीं है। वो हमारा पहले से डिसाइड किया है कौन सा रिले नॉर्मली एनर्जाइज होने से वो नॉर्मली क्लोज रहेगा, ठीक है, उसका अलग नहीं है। ये नॉर्मली एनर्जाइज में भी नॉर्मली क्लोज हो सकता है, डी एनर्जाइज में भी क्लोज हो सकता है, बट इसका पोजीशन चेंज होने से, क्लोज से हमारा डी जो एनर्जाइज से डी एनर्जाइज होने से उसका तब क्लोज से ओपन होगा। बट इस तरफ जो रिले है ये डी एनर्जाइज से एनर्जाइज होने से उसका क्लोज interlock ओपन होगा।
सेम हमारा N/O interlock में क्या होगा, पहले से वो ओपन था और ये N/O interlock मान लीजिए कोई ऐसा एक रिले का है जो हमारा नॉर्मली जो है ये एनर्जाइज में है, तो ये हमारा ओपन रहता है। जब ये रिले हमारा डी एनर्जाइज हो जाएगा तब क्या होगा, ये हमारा क्लोज होके सप्लाई को आगे भेजेगा। बात मान लीजिए ये जो normally open interlock का एक रिले है वो हमारा डी एनर्जाइज में है, तो डी एनर्जाइज में रहने से वो interlock ओपन है, बट यही रिले जब हमारा एनर्जाइज में होगा तब ये नॉर्मली क्लोज करके आगे भेजेगा। तो ये रिले के ऊपर निर्भर है रिले का पोजीशन चेंज होने के तरफ, ठीक है। ये रिले जब हमारा उसका एनर्जाइज से डी एनर्जाइज हो रहा है और डी एनर्जाइज से एनर्जाइज हो रहा है तब हमारा ये interlock का पोजीशन चेंज होगा। रिले का पोजीशन चेंज होने से interlock का पोजीशन चेंज होगा, और कौन सा रिले कौन सा हमारा interlock के साथ आता है वो अलग बात है, ठीक है। तो ये है हमारा N/C interlock और ये है हमारा N/O interlock. आप लोग का डाउट होता है ये N/C interlock energise होने से होता है, N/O interlock D energise होने से, ऐसा बात नहीं है। कोई भी रिले एनर्जाइज होगा और कोई रिले डी एनर्जाइज होगा तो उसका भी N/C interlock हो सकता है, और कोई भी रिले हमारा एनर्जाइज होगा और, और दूसरा कोई रिले डी एनर्जाइज में रहेगा तो उसका भी हमारा normally open interlock NO interlock हो सकता है, ठीक है। दोनों में ही हमारा N/C रह सकता है क्योंकि interlock है ना, तो ये हमारा N/C interlock ये N/O interlock हो गया। तो ये N/C interlock N/O interlock मान लीजिए ये एक रिले है, ठीक है, रिले। तो रिले कैसे काम करते हैं, ये रिले का मान लीजिए एक प्लांजर है, इस तरफ ये मेटल का पार्ट दिया हुआ है, तो ये अलग-अलग सर्किट में जुड़ा हुआ रहता है, इसमें वायर कनेक्ट रहता है सर्किट के साथ ऐसा, और ये स्विच के जैसा जो बोला ना पाथ रहेगा। तो क्या होगा देखिए, जब ये रिले हमारा मान लीजिए एक नॉर्मली डी एनर्जाइज भी मान लीजिए, ठीक है, ये रिले कोई भी एक रिले है जो हमारा डी एनर्जाइज है, तो ये रिले जब डी एनर्जाइज रहता है तब इस तरफ ये प्रेस होकर रहता है, ठीक है। इस तरफ मान लीजिए एक स्प्रिंग है, तो स्प्रिंग रहने से ये क्या करेगा, इसको ऊपर करके रखेगा, तो इस तरफ प्रेस रहेगा। तो प्रेस रहने से क्या होगा, ये जो मेटल का पाथ है इसके साथ ये कनेक्ट रहेगा। तो सप्लाई क्या होगा, इस तरफ कोई ये प्लेट के साथ हमारा सप्लाई दिए रहने से ये सारा सप्लाई ये वायर के साथ पाथ से सर्किट में जाएगा और कुछ काम ऑपरेशन करेगा। बट ये रिले को हम लोग जब डी एनर्जाइज से एनर्जाइज करेंगे तब क्या होगा, ये रिले हमारा एनर्जाइज होने से इस तरफ इलेक्ट्रोमैग्नेट एक रहेगा। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट रहने से इसको खींचेगा खुद के तरफ, तो खींचने से ये रिले अब क्या होगा, इस तरफ आ जाएगा प्रेस होके। तो इस तरफ प्रेस होगा, इस तरफ उठ जाएगा। तो प्रेस होने से क्या होगा, ये जो interlock ये खुला था ये ऐसा ही ये लग जाएगा, ऐसा लग जाएगा एक दूसरे के साथ। तो तब क्या होगा, ये वाला ओपन हो जाएगा, ये वाला क्लोज हो जाएगा। तब हमारा ये जो सप्लाई इस तरफ से आ रहा था ये इस वायर से जाएगा और दूसरा हमारा ऑपरेशन करेगा। तो तब ये ऑपरेशन जो हो रहा था वो बंद हो जाएगा, ये ऑपरेशन होगा। तो हमारा जो loco में देखे होंगे, जो हमारा एम बी आर एच चलता है, तब हमारा एम बी आर एफ नहीं चलता है, ठीक है, क्योंकि हमारा C one zero eight and C one zero seven दो कॉन्टेक्टर है, ये हमेशा कोई भी एक ऑन रहेगा, दोनों एक साथ हमारा क्लोज नहीं रहेगा, क्योंकि ऐसा एक interlock लगाया गया है। ये मान लीजिए सी वन जीरो एट होगा तो ये हमारा ओपन रहेगा और ये हमारा जब क्लोज होगा ये ओपन हो जाएगा। तब क्या होगा, हमारा सी वन जीरो सेवन आकर क्लोज होगा तो हमारा एम बी आर एच चलेगा, और अगर हमारा C one zero eight close होगा तो हमारा एम बी आर एफ चलेगा। तो ऐसा ही हमारा interlock काम में आता है, ठीक है। एक ऑपरेशन होने से दूसरा ऑपरेशन उसके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि ये interlock लगाया गया है, क्योंकि इतना सारा स्विच तो प्रोवाइड करना और उसको ऑपरेट करना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए एक दूसरे साथ कनेक्ट करके एक ऑपरेशन दूसरे ऑपरेशन के साथ हमारा डिपेंडेंट है, interlock है, तो इसको इसीलिए हम लोग interlock बोलते हैं। और ये interlock हमारा नॉर्मली ओपन है क्या normally क्लोज है, ये हम लोग सर्किट में देख कर भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग सर्किट में कैसे पहचान सकते हैं, ये N C interlock and N A interlock. इसको पहचानने के लिए हमारा सर्किट में जो N/C interlock रहेगा उसका जो टर्मिनल रहेगा उसका इस तरफ रहेगा तो ये हमारा N/C interlock, और हमारा हॉरिजॉन्टल रहेगा तो ये ऊपर में रहेगा, ठीक है, और वर्टिकल में रहेगा तो ये लेफ्ट साइड रहेगा, और ये N/O interlock होगा तो ये हॉरिजॉन्टल रहेगा तो ये नीचे में होगा एंड वर्टिकल होगा तो ये राइट साइड रहेगा, ठीक है। तो इससे हम लोग सर्किट में ये कौन सा N/C interlock है, कौन सा N/O interlock है, ऐसे पहचान सकते हैं। तो आप लोग ये जो हम लोग डायग्राम बना के देखा जो कैसे हमारा ये ऑपरेशन हो रहा है इसको प्रेस करने से, एंड इस तरफ हमारा जब इलेक्ट्रोमैग्नेट बना तो इसको प्रेस होने से ये दूसरा ऑपरेशन कर रहा है। तो ऐसे ही हमारा loco में हमारा interlock के यूज़ करके हम लोग डिफरेंट टाइप ऑफ ऑपरेशन करते हैं। तो आज का video में हम लोग डिस्कस किया interlock क्या है, N/C interlock and N/O interlock क्या होता है, ठीक है। तो ये video आप लोग को अच्छा लगा तो video को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट कोई video में।